जय Bharat, विजय Bharat बच्चों। लास्ट लेक्चर में हमने कुछ ग्रुप्स पढ़े थे, अब हम उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं अपने LECTURE 8 में। अब हम पढ़ेंगे ग्रुप्स जो पीछे छूट गए थे, अब उसको पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। ये टॉपिक आज कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब हम ग्रुप नंबर 6 देखते हैं। तो ग्रुप नंबर 6 में वो NOUNS आते हैं जो नंबर के साथ लिखे जाने पर प्लूरल नहीं बनते, ठीक है। यानी जब जैसे स्क्रीन पे कुछ NOUNS लिखे हैं, 100, 1000, million, billion, trillion, dozen, pair, score, hundred weight, gross, couple, stone, base. तो ये जो वो NOUNS हैं जब नंबर के साथ लिखे जाते हैं, यानी इनके साथ जब हम नंबर का यूज करते हैं तो ये प्लूरल नहीं बनते। जैसे कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं, 2 gross of pens, I bought 4 dozen bananas, very few people reach the age of 4 score. Score जो है वो 20 को कहती है, तो 4 स्कोर का मतलब है 80 की एज, यानी 20 इंटू 4 80। तो बहुत कम लोग जो हैं वो 80 की उम्र तक पहुंच पाते हैं। तो आप देख रहे हैं कि मैंने 2 ग्रॉस लिखा है, 2 ग्रॉसेज नहीं लिखा। मैंने 4 डजन लिखा है, 4 डजन्स नहीं लिखा। मैंने 4 स्कोर लिखा है, 4 स्कोर्स नहीं लिखा। तो जब ये नंबर के साथ लिखे जाते हैं तो हम इनको सिंगुलर यूज करते हैं, ठीक है बच्चों। लेकिन, लेकिन यही जो NOUNS हैं, ठीक है, यानी यही जो NOUN जो स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं 100 से लेके ब्रेस तक, यही जो NOUNS हैं जब ये बिना नंबर के लिखे जाते हैं तो प्लूरल यूज होते हैं। तो अपने स्क्रीन पे एग्जांपल्स देखिए, मैंने लिखा है हंड्रेड्स ऑफ पीपल, मैंने नहीं लिखा hundred of people. Hundreds of people were died in the train accident, यानी सैकड़ों लोग जो हैं वो ट्रेन एक्सीडेंट में मारे गए, ठीक है। ऐसे मिलियंस ऑफ थॉट्स, तो हम मैंने बिल्कुल नहीं लिखा मिलियन ऑफ थॉट्स, ऐसा इसलिए क्योंकि ये बिना नंबर के यूज हो रहे हैं। जब ये नंबर के साथ यूज होंगे तो सिंगुलर यूज होंगे, जब ये बिना नंबर के साथ यूज होंगे तो प्लूरल यूज होंगे, ठीक है भाई लोगों। ऐसे ही इस ग्रुप में वो NOUNS आते हैं। अब हम ग्रुप नंबर 7 की तरफ चलते हैं। तो इस ग्रुप में वो NOUNS आते हैं जो सिंगुलर साइड में अलग अर्थ देते हैं और प्लूरल साइड में अलग अर्थ देते हैं। तो ध्यान से सुनिए, मेरे ऑर्डर ऑफ वर्ड्स पे, अ, फोकस रखिएगा कि मैंने लिखा है सिंगुलर साइड और मैंने बोला है प्लूरल साइड, ठीक है। तो सिंगुलर साइड और प्लूरल साइड, मैंने ये नहीं कहा कि ये सिंगुलर और प्लूरल है। तो ये कभी कंफ्यूजन मत पैदा करिएगा कि रिटर्न का प्लूरल रिटर्न्स है, रिटर्न का अपना अलग है, किसी भी नाम में एस और ई एस जुड़ जाता है वो प्लूरल हो जाते हैं, लेकिन इसके साथ ऐसा कोई रिलेशन नहीं है। ऐसा फील होता है कि ये इसके प्लूरल हैं, पर रिटर्न अपने आप में एक अलग वर्ड है और रिटर्न्स अपने आप में एक अलग वर्ड है, ये एक दूसरे के सिंगुलर प्लूरल नहीं है। इस बात को अपने माइंड में सेट कर लीजिएगा। इनके अर्थ भी अलग-अलग होते हैं, जैसे return to come back, returns, statistics, earning, यानी जो आप रिटर्न्स भरते हैं, आपका जो पूरी साल भर की सेल होती है, फिर आप उसका जो रिटर्न्स भरते हैं, जो टैक्स भरते हैं। एडवाइस, काउंसिल यानी सलाह, एडवाइसेस इंफॉर्मेशन सूचना। तो सलाह और सूचना तो अलग अलग अर्थ हैं, उनका अलग अलग अपना हर शब्द की गरिमा है। एयर एटमॉस्फेयर यानी हवा, एयर स्प्राउट बिहेवियर, ऐसे good well balanced, good things, respect regard, respects compliments, ground field, grounds reasons. अब बताइए, अब यहाँ देखिए ग्राउंड क्षेत्र को कह रहे हैं और ग्राउंड्स जो है वो कारण को कह रहे हैं। अब क्षेत्र के कारण से क्या लेना देना है, कोई लेना देना नहीं है। ऐसे ही alphabet letters, alphabets languages, wit ability to talk, wits intelligence, ठीक है। ऐसे ही कंटेंट संतुष्टि, कंटेंट्स मैटर कंटेंट यानी किसी भी चीज में क्या आ, कोई चीज थिंग मौजूद है या कुछ लिखी हुई है, ठीक है, इस तरीके से। ऐसी एक और एग्जांपल देखते हैं, फोर्स बल और फोर्सेस सेनाएँ, क्योंकि स्क्रीन पर इतना आ नहीं सकता था इसलिए मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, आप बुक से भी कंसल्ट कर सकते हैं और ज़्यादा इन वर्ड्स को ढूँढने के लिए, ठीक है। तो हम जैसे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे मैंने अभी लास्ट में जो लिखे नहीं थे उन्हीं को एग्जाम्पल दे देता हूँ, आप उसको अच्छे से सुन लीजिएगा, कॉपी पर लिख लीजिएगा। कि जैसे Mister Sharma is content with his present salary, तो मैंने क्या बोला, Mister Sharma is content with his present salary, तो मैंने क्या लिखा है, कंटेंट। तो सिंगुलर फॉर्म में यानी ये जो कंटेंट है इसका मतलब है संतुष्टि। तो सेंटेंस ये कह रहा है कि मिस्टर शर्मा जो है वो अपने वर्तमान की जो सैलरी उन्हें मिलती है उससे वो संतुष्ट हैं। अब एग्जाम्पल देखते हैं एक और, tell me about the contents of this book, यानी इस किताब में जो भी लिखा है, कंटेंट्स मतलब मैटर कंटेंट, तो इस किताब में जो भी लिखा है उसके बारे में मुझे बताइए। तो tell me about the contents, ठीक है, matter content of this book, यानी जो भी इस किताब में मैटर है वो मुझे बताइए, ठीक है। ऐसे एक और एग्जाम्पल देख देते हैं, it is shameful for a man to use force on a woman, ये औरत, ये आदमी के लिए शर्म की बात है कि वो औरत पे बल प्रयोग करता है, तो यहाँ पे फोर्स का मतलब बल है। ऐसे एक और एग्जाम्पल देखते हैं कि the forces on the border have been alerted, जो सेनाएँ हैं बॉर्डर्स पर, बॉर्डर पर, उनको हमने अलर्ट कर दिया है। तो दूसरे वाले, पहले वाले फोर्स में जो है वो बल का प्रयोग है, दूसरे वाले फोर्स में भी बल का है, बल है, लेकिन वो कौन सा बल है, मतलब सेना, सुरक्षा बल, हम उसको ऐसे कह सकते हैं सुरक्षा बल यानी सेना। तो दूसरे वाले फोर्सेस का मतलब है सेनाएँ, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको ये ग्रुप नंबर सिक्स और सेवन समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं ग्रुप नंबर एट की तरफ। इस ग्रुप में वो NOUNS आते हैं जो सिंगुलर साइड में दो अर्थ देते हैं, प्लूरल साइड में एक अर्थ देते हैं, ठीक है। जैसे एब्यूज, रॉन्ग यूज या रॉन्ग प्रैक्टिस, ऑफेंसिव रिमार्क यानी गाली गलौज भी हम कर देते हैं, एब्यूजेस, रॉन्ग प्रैक्टिसेस, ठीक है।
इशू टॉपिक फॉर डिस्कशन यानी मुद्दा, इशू बच्चे चिल्ड्रन। अगर आपको पिछला लेक्चर मेरा याद हो, लेक्चर नंबर सेवन, तो आपने देखा होगा मैंने वहां पर भी इशू आपको समझाया था। इशूज टॉपिक फॉर डिस्कशन यानी मुद्दे, तो एक मुद्दा और एक मुद्दे, तो उसका प्लूरल बन जाएगा, लेकिन इशू का मतलब चिल्ड्रन ही होता है। वुड फॉरेस्ट यानी एक जंगल, वुड टिम्बर यानी लकड़ी, वुड्स फॉरेस्ट कई सारे जंगल, लाइट लैंप, ठीक है, ब्रिलियंस रोशनी, लाइट्स लैंप्स और बल्ब्स। अगर लाइट में एस जोड़ देती है तो फिर वो ट्यूब लाइट्स बन जाता है, या बल्ब्स बन जाते हैं, या लैंप्स बन जाते हैं, उनको हम मतलब यानी ट्यूब लाइट बल्ब्स लैंप्स को हम लाइट्स कहते हैं। अगर आप ट्यूबलाइट की जगह हम आप ट्यूबलाइट कहने की जगह लाइट्स भी कह सकते हैं, तो वो ट्यूबलाइट ही माना जाएगा या बल्ब भी माने जाएंगे। Gain profit, acquisition of wealth, gains profits, people person, कई सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं, पीपल हो जाता है। पीपल नेशन, नेशन को भी कहते हैं, पीपल्स नेशंस राष्ट्र को भी कहते हैं। पाउडर डस्ट यानी धूल, पाउडर अ डोज यानी वो जो पुड़िया होती है, जो वैद्य पुड़िया बना देता है, खुराक जो बना देता है। पाउडर्स डोजेज ऑफ मेडिसिन यानी वही वैद्य की पुड़िया, ठीक है। इसका एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे wood is used in almost all modern houses, यानी लकड़ी जो है वो आधुनिक घरों में लगभग प्रयोग की जाती है, लगभग हर घर में, आधुनिक घर में प्रयोग की जाती है। तो इस सेंटेंस में यानी इस एग्जाम्पल में वुड जो है वो लकड़ी, लकड़ी के रूप में यूज हुआ है। ऐसे ही ही कैम्प्ड इन अ वुड, उसने जंगल में डेरा डाला, ही कैम्प्ड इन अ वुड, तो यहाँ पर जो वुड है वो जंगल है। ऐसे ही woods are fast disappearing from India, जो जंगल है वो Bharat से जल्दी जल्दी विलुप्त हो रहे हैं। तो यहाँ पे कई सारे जंगलों की बात चल रही है, तो वुड्स का प्रयोग हुआ है। ठीक है भाई लोगों, आगे चलते हैं ग्रुप नंबर नाइन पर। ठीक है, तो इस ग्रुप में वो NOUNS आते हैं जो सिंगुलर में एक अर्थ रखते हैं और प्लूरल में दो अर्थ रखते हैं। ये इसके सिंगुलर प्लूरल बन रहे हैं, क्योंकि अब ये सिंगुलर साइड और प्लूरल साइड नहीं है, ये इसके सिंगुलर और प्लूरल बन रहे हैं। जैसे आर्म अपर लिम्ब भुजा, आर्म्स अपर लिम्स भुजाएं, तो देखिए भुजा का भुजाएं तो होती हैं जिसका प्लूरल बन रहा है, लेकिन दूसरा अर्थ क्या होता है, वेपन्स। अगर आपने अखबार पढ़ा होगा तो आर्म्स डील लिखा होता है, तो आर्म्स डील का मतलब इन्हें भुजाओं का, भुजाओं की कोई सौदा हो रहा है, मतलब हथियारों का सौदा हो रहा है। कलर ह्यू, तो कलर का सिनोनिम ह्यू होता है यानी रंग। कलर्स ह्यूज कई सारे रंग। कलर्स फ्लैग्स, अच्छा यहाँ जो फ्लैग्स हैं वो राष्ट्र को जो रिप्रेजेंट करती हैं वो फ्लैग्स नहीं है, जैसे ब्रिटेन का झंडा, जापान का झंडा, रशिया का झंडा, India का झंडा, ये नहीं। जैसे धर्म के झंडे, धर्म के झंडे, किसी कॉलेज का झंडा या आर्मी का झंडा, जैसे आपने देखा होगा एयरफोर्स का एक अलग झंडा होता है, मिलिट्री वालों का एक अलग झंडा होता है, है ना। तो ऐसे ऐसे वाले जो कलर्स होते हैं उन वो, वो फ्लैग्स कहलाते हैं, या वो ऐसे फ्लैग्स जो है वो कलर्स कहलाते हैं। तो कस्टम हैबिट रिवाज, कस्टम्स हैबिट्स कई सारे रिवाज हैं, ट्रेडिशंस, ड्यूटीज ऑन गुड्स, दूसरा अर्थ है ड्यूटीज ऑन गुड्स यानी ट्रांसपोर्ट पर टैक्स, जैसे आप SSC की तैयारी करते हैं तो आप कस्टम्स ऑफिसर्स बोलते हैं ना, तो कस्टम ऑफिसर नहीं होगा, कस्टम्स ऑफिसर होगा। वो रिवाज का ऑफिसर नहीं है, वो ट्रांसपोर्ट पर टैक्स लगाने वाला ऑफिसर है या टैक्स वसूलने वाला ऑफिसर है। Premise proportion, premises proportions of buildings. आपने कई बार बोला होगा कि हम जो है, अ, वो कॉलेज प्रीमाइसेस में हमने पार्टी करी इस तरीके से, या हॉस्टल प्रीमाइसेस में, है ना, तो हम इस तरीके से बोलते हैं ना। पेन एक दर्द। अच्छा, इसमें मैं आपको बता देता हूँ, पेन जो है वो होता है एक्स, अर्थ तो दोनों का दर्द है, लेकिन पेन जो होता है वो एक्सटर्नल हिट से, कोई आपको हथौड़ी मार दे, डंडा मार दे, या लात घूंसा मार दे, या आप गिर जाओ तो पत्थर पे टकरा के चोट लग जाए, यानी एक्सटर्नल हिट से जो दर्द होता है वो पेन कहलाता है। जो बॉडी में स्वतः होता है वो एक कहलाता है, जैसे टूथ एक, बैक एक, हेड एक। इसके लिए किसी हथौड़े की जरूरत नहीं होती, किसी डंडे की जरूरत नहीं होती, ये बॉडी अपने आप, अ, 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 दर्द को महसूस करती है। तो एक्सटर्नल हिट वाले पेन कहलाते हैं, और जो बॉडी में स्वतः होते हैं वो एक कहलाती है, ठीक है। जैसे टूथ एक होता है तो कोई ऐसा नहीं है कि घर वाला आके आपके दांत में कोई डंडा सा मार देता है जबड़े में तो आपको दर्द होता है, तो वो एक होता है, तो आप कहते हैं टूथ एक। और जो अगर एक्सटर्नल हिट होती है उससे का जो दर्द होता है वो पेन कहलाता है। ऐसी पेन्स एक्स और ट्रबल्स, ट्रबल्स मतलब मुसीबतें, प्रोविजन कंडीशन शर्त, प्रोविजंस कंडीशंस कई सारी शर्तें, फूड्स यानी किराना, तो दूसरा अर्थ है किराना। Effect result, effects results, effects property. Spectacle sight यानी दृश्य, स्पेक्टिकल साइट्स कई सारे दृश्य, और आई ग्लासेस, तो आप जो आंखों में चश्मा पहनते हैं उन, उनको हम स्पेक्टिकल्स ही बोलते हैं, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कलर लिखा है, ह्यू सिंगल कलर है, तो, अ, the, the colour of my shirt is black, तो मेरी शर्ट का रंग काला है, तो यहाँ पे कलर एक रंग की बात हुई है। ऐसे ही rainbow, rainbow has seven colours, तो यहाँ पे अब रंग जो है वो प्लूरल हो गए, तो यहाँ ह्यूज की बात की है, कलर्स यानी ए पार्ट, जो स्क्रीन पर आपको ए पार्ट ह्यूज दिख रहा है उसकी। ऐसे ही सोल्जर्स सल्यूट द कलर्स, तो सल्यूट द कलर्स, तो यहाँ पर जो है वो बी पार्ट यानी बी ऑप्शन यानी फ्लैग्स की बात की है, तो यहाँ पर जो कलर्स है वो फ्लैग्स के लिए यूज हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ग्रुप नंबर टेन पर, और ये आपका आखिरी ग्रुप है, और उसके बाद NOUNS का आपका ये टॉपिक जो ग्रुप है वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक अब तक समझ में भी आया है। अगर फिर भी कोई आपको बात समझ में नहीं आई हो तो आप जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, देयर आफ्टर मैं उसे पढ़कर वहीं पर समझा दूंगा। और अगर फिर भी नहीं होगा तो मैं अब, अब, अब आगे का जो मेरा लेक्चर आएगा उसमें मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। वैसे, अ, रिस्पॉन्स अच्छे आए हैं, कमेंट्स बॉक्स में काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स हैं, लोगों को समझ में आ रहा है, ये एक प्लस पॉइंट है। और फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।
ग्रुप नंबर टेन में वो NOUNS आती हैं जो जिनके दो प्लूरल बनते हैं। पिछला जो ग्रुप था, अगर आप गौर से देखिए, वापस हम चलते हैं, इसमें अर्थ दो थे, एक अपर लिम्स, जैसे हम पहले वाले को देख लें तो आर्म्स, अपर लिम्स और वेपन्स, तो प्लूरल तो एक था लेकिन अर्थ दो थे, ठीक है, एक प्लूरल अर्थ दो। अब ध्यान से इधर देखिए, यहाँ पर क्या है, प्लूरल दो हैं या दो प्लूरल बन रहे हैं, ठीक है, तो ये कंफ्यूजन मत करिएगा। पिछले वाले में अर्थ दो थे, इस वाले में दो प्लूरल ही बन रहे हैं। तो जैसे आप पढ़ लीजिए, ग्रुप टेन में लिखा है there are nouns which have two forms in the plural, यानी दो फॉर्म्स बनेंगी, each form with a separate meaning, दोनों के अलग अलग अर्थ होंगे। Such nouns are the members of this group, वो इसके, इसके मेंबर्स होंगे इस ग्रुप के। तो ब्रदर, ब्रदर मतलब भाई, यानी आपकी फैमिली में भाई, ठीक है, son of the same parent, मतलब कजिन्स भी होते हैं वो भी ब्रदर कहलाते हैं, उन्हें जरूर वो भी ब्रदर नहीं आते, लेकिन जो कम्युनिटी से बिलोंग होते हैं, जैसे हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे मोहित इज माई ब्रदर, तो मोहित मेरा भाई है। Brothers, we have four brothers, या राम हैज थ्री ब्रदर्स, राम के तीन और भाई थे, ठीक है। और ब्रदरन मतलब कम्युनिटी वाले, कम्युनल भाई, ठीक है, सामाजिक, जैसे Hindus and Sikhs are brethren, तो यहाँ ब्रदर्स नहीं आएगा, Hindus and Sikhs are brethren, ये कम्युनिटी है, दो कम्युनिटी के बीच के भाईचारे में हम ब्रदरन का यूज करते हैं, ठीक है भाई लोगों। ऐसी क्लोथ, क्लोथ मतलब थान का कपड़ा, क्लोथ्स, अच्छा जो बिना ई एस वाला होता है वो थान के कपड़े होती हैं, ठीक है, वो सिले हुए नहीं माने जाते। ऐसी क्लोथ्स कई सारी थाने, यानी कपड़ों की कई सारी थाने, और दूसरा प्लूरल बन रहा है क्लोथ्स यानी गारमेंट, सिले हुए कपड़े। डाई स्टैम्प, ठीक है, डाई ये, अच्छा चैप्टर हमारा NOUN है इसलिए स्टैम्प का अर्थ दिया है। डाई का अर्थ मत, मरना भी होता है लेकिन वो वर्ब में होता है, लेकिन हमारा चैप्टर क्या है, NOUN, तो इसलिए हमने स्टैम्प लिखा है। आप कहेंगे कि स्टैम्प क्यों लिखा, मरना क्यों नहीं लिखा, तो डाई का मतलब जो है वो NOUN के रूप में स्टैम्प होता है, यानी मोहरे, मोहर, और डाइस स्टैम्प्स मोहरे, और डाइस क्यूब्स यानी गोटे, वो जो चौपड़ या लूडो खेलते हैं वो वाले जो गोटे होते हैं उनको हम डाइस कहते हैं। Genius talented person, genius is talented pupil, यानी बहुत सारे हो गए तो प्यूपिल हो गए या पर्सन्स भी कह सकते हैं। और जिनी स्पिरिट, भूत जिन, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे he made a beautiful design on brass plate by using dies, यानी स्टैम्प्स का यूज करके उसने ब्रास प्लेट पर एक खूबसूरत डिजाइन उकेरी या बनाई। ऐसे he threw the dice and started playing, उसने गोटे फेंके, यानी ये वाला डाइस डी आई सी ई वाला, उसने गोटे फेंके और खेल शुरू किया, ठीक है। तो ये है। और अगर आप, अ, सिंगुलर यूज करना चाहते हैं तो जैसे मैंने बोला था he made a beautiful design on अब brass plate by using dies, तो आप डाइस की जगह डाई कर दीजिए, यानी एक मोहर से उसने एक खूबसूरत डिज़ाइन बनाई, यानी वहाँ पे एक मोहर यूज़ करी और बहुत सारी मोहरें यूज़ करी तो आप डाइस कर लीजिए, ठीक है। तो डाइस का मतलब स्टैम्प्स, डाई का मतलब स्टैम्प और डाइस का मतलब गोटे। और इस तरीके से आपके ग्रुप्स ख़त्म होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं काफ़ी देर बाद ये वीडियो अपलोड कर पाया क्योंकि मैं थोड़ा बिजी चल रहा था, लेकिन भले ही देर से पर आपको वीडियो मिलते रहेंगे, मैं उसे डालता रहूँगा। धन्यवाद। जय Bharat, विजय Bharat.